Hello everyone, welcome to my channel. तो हम लोग आगे का पार्ट शुरू करते हैं। यहाँ पर doctor Queen, doctor Lin and professor Zhao and Jiang ये सब एक ग्रुप बन जाते हैं और यहाँ पर ओमेगा के राइट्स के लिए फाइट करते हैं। यहाँ पर डॉक्टर लिन बोलते हैं कि बाय द वे जियांग, मुझे तुमसे कुछ कहना है। यहाँ पर एक पार्टी होने वाली है जहाँ पर बिजनेसमैन, पॉलिटिक जो पॉलिटिकल्स रहते हैं, गवर्नमेंट जो पर्सन रहते हैं, सब मिलेंगे। If you want can we join this? तो बोलता है कि ऑफकोर्स मुझे जाना है। तो यहाँ पर कुछ टाइम बाद वो लोग पार्टी के लिए निकल जाते हैं। यहाँ पर कुछ मतलब ट्राई तो करते हैं बट उन लोगों को कुछ मिलता नहीं है। तभी वो बोलते हैं कि इट्स ओके, हमें यहाँ से निकलना चाहिए। तभी पीछे से आवाज़ आता है कि hey president Jiang, long time no see. हाँ मुझे तुम्हें देख के यहाँ बहुत ही अच्छा लगा, मुझे पता नहीं था कि तुम भी इन सब चीज़ों में इंटरेस्टेड हो। और यहाँ पर वो कोई और नहीं, मिस्टर चैन है, जो प्रीवियस जो जियांग था ना उसका वन ऑफ क्लाइंट है वो भी। तो यहाँ पर सब बोलते हैं मुझे आपको देख के बहुत ही अच्छा लगा, बाय द वे ये मेरा बेटा है, ये बहुत ही शाय है, बोलो हेलो बोलो प्रेसिडेंट जियांग को। बहुत ही डरा रहता है, बोलता है कि हेलो प्रेसिडेंट जियांग। तो यहाँ पर जियांग बोलता है कि हाँ मुझे आपको देख के भी अच्छा लगा। फिर भी वो पता नहीं क्यों उसको थोड़ा सा टची टची करता रहता है। और यहाँ पर ये सब देख के जो डॉक्टर लिन रहते हैं वहाँ से रहते हैं बोलते हैं कि यस दैट्स द शो, मैं यही तो देखना चाहता था। यानी कि समझ आया कि कुछ ना कुछ वियर्ड थिंग होने वाले हैं। यहाँ पर मिस्टर चैन बोलते हैं कि बाय द वे हम लोग के इतने साल के जो बिजनेस जो कॉरपोरेशंस थे वो इतने अच्छे चल रहे हैं, तो क्यों ना मैं चाहता हूँ कि इसे मैरिड में कन्वर्ट कर दिया जाए। ये सब बातें सुन के जियांग के तो होश ही उड़ जाते, बोलते हैं कि क्या बोल रहे हैं आप, आपको पता है ना कि ऑलरेडी मेरे पास एक ओमेगा है, आप ऐसे बोल भी कैसे सकते हैं, वो भी अपने बेटे के बारे में। आपका बेटा ऐसा कैसे कर सकता है, उसे तो किसी अच्छे अल्फ़ा की ज़रूरत है, राइट। यहाँ पर मिस्टर चैन बोलते हैं कि ऑफकोर्स, इसलिए तो मैं आपको बोल रहा हूँ, मुझे पता है कि आप बहुत ही अच्छे अल्फ़ा हैं। तो यहाँ पर उसकी बातें सुन के तो बहुत ही खुश हो जाता है, बोलते रहता है मन में रियली आपको ये अच्छा अल्फ़ा लग रहा है। यदि आपको थोड़े टाइम भी पहले पता चलता है कि जियांशु कैसा है तो आपके वो बेटे की लाइफ को हेल्प बना सकता था। फिर भी मिस्टर चैन बोलते हैं बाय द वे आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे, ऑब्वियसली ओमेगा की शादी किसी ना तो किसी से होनी है, और आप बायस्ड क्यों हो रहे हैं सडनली, आप तो ऐसे नहीं थे, what's going on president Jiang. और मन में सोचता रहता है इससे बात करना बहुत मूर्खता की बात है, क्योंकि इनका माइंडसेट ऑब्वियसली बहुत ही अलग है। और वो कहते हैं mister Chen if you don't mind, क्या मैं आपके बेटे से प्राइवेट कन्वर्सेशंस कर सकता हूँ? और यहाँ पर बोलता है कि ऑफकोर्स डोंट माइंड, मैं भी। तो यहाँ पर वो उसे जाता है और अपना बिजनेस कार्ड देते हुए कहता है कि हे ये मेरा बिजनेस कार्ड है, if you need any time. तो बहुत डरा हुआ बोलता है पर ये मुझे आप देख क्यों रहे हैं। वो समझ जाता है कि ये बहुत डरा हुआ है और उसे काम डाउन करते हुए बोलता है कि I have no intention to finding any omega, right. So यदि तुम अपने पापा की बातें को ऐसे ब्लाइंडली ट्रस्ट ना करो तो यदि तुम्हें कभी ज़रूरत हो तो तुम मुझे कॉल कर सकते हो, समझ आ रहा है ना। और वो बहुत ही खुश हो जाता है और बोलता है कि president Jiang thank you so much, मुझे पता नहीं था कि आप इतने अच्छे पर्सन हैं। और ऐसी ही कुछ कन्वर्सेशन होती है और फिर वो लोग घर के लिए निकल जाते हैं।
जहाँ पर आज बाइटिंग फिर से उसका वेट करता रहता है और बोलता है कि डॉक्टर जियांग आप वापस आ गए हैं। जियांग यहाँ पर उसे फिर से कहता है कि तुम अभी तक सोए क्यों नहीं हो, तुम इतना रात तक जगते क्यों हो। और उसके नज़दीक चला जाता है बाइटिंग, तभी उसके कपड़ों से फेरोमोन्स की स्मेल आता रहता है। वो किसी और का फेरोमोन्स नहीं, वो उस ओमेगा का रहता है जिसे जिंगयान शू ने बचाया रहता है। यहाँ पर ना बाइटिंग को जेलसी फील होती रहती है और वो मन में सोचता रहता है क्या वो उस बात को सीरियसली लेने लग गया, क्या वो सच में किसी ओमेगा को फाइंड करने लग गया। और यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा जल भूनता रहता है। यहाँ पर उसे देख के जियांशु समझ जाता है और वो कहता है कि बस करो प्लीज़, डोंट ओवर थिंक। हाँ मैं किसी स्ट्रेंज ओमेगा से मिला था, बस मैं उसकी मदद कर रहा था, ऐसा कोई लवी डवी सीन नहीं है, सो प्लीज़। यहाँ पर से सोचता रहता है जियांशु क्या सच में वो मुझे तुमसे छीन लेगा। और यहाँ पर वो बोलता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा। और बोलता है कि डॉक्टर जिंग्यांशु प्लीज़ जल्दी से शावर लीजिए और अच्छे से शावर लीजिए, मुझे नहीं पता पर उसका सेंट बिल्कुल भी यहाँ नहीं आना चाहिए। यहाँ पर जिंग्यांशु बोलता है कि ओके ओके प्लीज़, हाँ मैं जा रहा हूँ, मुझे पता नहीं था कि बैटिंग भी इतना पॉजिटिवनेस रहेगा। और यहाँ पर वो शावर लेके आ जाता है, तभी बैटिंग जल्दी से आके उसको हग करके चेक करते रहता है कि लेट मी चेक, मुझे पहले चेक करने दो। और फिर उसे स्मेल करने लग जाता है, बोलता है कि हाँ चला गया, फाइनली चला गया, क्योंकि वो उसे हक किए रहता है बैटिंग, तो ऑब्वियसली वो उसको रिटर्न हक करता है और बोलता रहता है कि पता नहीं था मुझे कि बैटिंग इतना अच्छा मुझे अटेंशन देने लगेगा। और बोलता है कि फ्यूचर में तुम मुझे ऐसी अटेंशन दोगे ना, और उससे हक करते बोलता है कि हाँ ज़रूर। और उसका जो फेरमेंस रहता है बैटिंग का वो भी रिलीज़ होने लग जाता है। बोलता है कि ओ माय गॉड ये मिल्क सेंट इतना स्ट्रॉन्ग क्यों हो रहा है, क्या ये समझ रहा है कि मैं इसको मार्क करने वाला हूँ। और वो बहुत ही खुश हो जाता है यहाँ पर जिंग्यांशु कि वो इस तरीके से उसके लिए जो है ना वो फील करता है। नेक्स्ट मॉर्निंग हो जाती है, यहाँ पर बाइटिंग ना अपने यूनिवर्सिटी आके मन में सोचता रहता है कि यार मैं कितना स्टूपिड हूँ, मैं अपना फेरोमोन्स कैसे रिलीज़ कर सकता हूँ ऐसे, मैंने उसका अभी तक कन्फेस भी नहीं किया और इस तरीके से मैं अपना फेरोमोन्स रिलीज़ नहीं कर सकता हूँ। पहले मुझे सक्सेसफुली अपना कन्फेशन करना पड़ेगा, उसके बाद ये ओपनली हो सकता है। और बहुत ज़्यादा ब्लश करते रहता है और वो टाइम देख के सोचता रहता है कि हे इतना टाइम हो गया, रियून क्यों नहीं आया। रियून यानी कि उसका फ्रेंड है वो। और दूसरे साइड रियून बहुत ही उदास रहता है और बोलता है कि हे बैटिंग क्या मैंने तुम्हें बहुत वेट कराया। और तभी सडनली बैटिंग को याद आ जाता है कि ओ माय गॉड आज तो पब्लिक एग्ज़ाम का रिजल्ट आने वाला है, क्या रियून इस टाइम भी नहीं। और यहाँ पर उसका हक करके बोलता है कि इट्स ऑल राइट रियून, मैं तुम्हारे साथ हूँ। यहाँ पर हमें पता चलता है कि रियून इस बार भी जो पब्लिक सर्विस एग्ज़ाम है उसमें उसको फेल कर दिया है, क्योंकि वो एक ओमेगा है और कोई नहीं चाहता कि ओमेगा एक बड़े पोजीशंस पे रहे। यहाँ पर रियून बहुत रोते बोलता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा मैं हर बार फेल कैसे हो जा रहा हूँ, क्या कोई ओमेगा उस पोस्ट पे नहीं जा सकता है क्या। और बहुत ही रोता रहता है। यहाँ पर अच्छे दोस्त की तरह बैटिंग उसे समझाता रहता है कि इट्स ओके, शायद उन लोगों की कमज़ोरी है कि वो इतने अच्छे टैलेंटेड पर्सन को लूज़ कर रहे हैं। इट्स ओके, मुझे पता है ये अनफेयर ट्रीटमेंट है, पर हम लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक जिंगयांशु बाइटिंग को नहीं बताया कि वो इक्वल राइट्स के लिए फ़ाइट कर रहा है और दूसरे साइड से उसको लेने के लिए उसके जिंगयांशु और डॉक्टर लीन आ जाते बोलते कि हे बाइटिंग, मुझे तुमसे ही कुछ काम था। By the way where is he, मुझे उससे मिलना है। उसके आगे पीछे चक्कर लगाता रहता है, बोलता है कि बाइटिंग बताओ ना मुझे कहाँ है वो। बोलता है कि किसे ढूंढ रहे हो? एक्चुअली मुझे रियून से बात करनी है, क्या तुम मेरी प्लीज़ हेल्प कर सकते हो? एक्चुअली उसने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया है, क्या तुम उसे कांटेक्ट कर सकते हो? मुझे थोड़ा सा बात करना है उससे। तो यहाँ पर सब बोलता है कि ऑफकोर्स, और फिर वो सोचता रहता है कि ऑब्वियसली रियून का बहुत ही बैड मूड है, मे बी डॉक्टर लिन उसकी हेल्प कर दें, और उसे कॉल लगाने लग जाता है और बोलता रहता है कि हाँ बात क्या हुआ, तुम मुझे कॉल क्यों कर रहे हो इस टाइम पे, हम तभी मिले थे ना। यहाँ पर डॉक्टर लिन एक्साइटेड हो बोलता है प्लीज़ प्लीज़ उसे ना स्पीकर में लगा। तो बोलता है कि हाँ वेल डॉक्टर लिन मेरे साथ में, क्या तुम से बात करना चाहोगे? और बोलता है कि हाँ तुम फ़ोन को स्पीकर में डालो, मुझे उससे बात करनी है। और गुस्से में बोलता है कि कभी भी मुझसे बात करने की कोशिश मत करना, तुम अल्फ़ा लोग सभी लोग मर क्यों नहीं जाते, मैंने कहा था ना गेट लॉस्ट। यहाँ पर वो गुस्से में बोलता है कि हे रियून मेरी बात सुनो, तुम्हारा एग्ज़ाम, हर वो फ़ोन कट कर देता है। डॉक्टर लिन तो इतना गुस्से में रहता है कि इतना बेवकूफ़ इंसान कैसे हो सकता है, मुझे बिलीव ही नहीं होता, मैं इतना देर तक उसके लिए वेट कर रहा था स्कूल के पास और वो बस ऐसे ही फ़ोन कट कर दिया। यहाँ पर स्पाइटिंग को समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या आ रहा है डॉक्टर लिन और यून के बीच में, और बोलता रहता है कि हाँ ठीक है, मुझे नहीं पता, उन दोनों का मैटर है। यहाँ पर जिंग बोलता है कि it's okay, actually college entrance exam है ना, शायद उसकी मदद करना चाहता होगा, इट्स ओके, चलो तुम्हारा भी एग्ज़ाम होने वाला है, तुम्हें भी रिव्यू करना पड़ेगा। और कुछ टाइम बीत जाते हैं और यहाँ पर बैटिंग का एग्ज़ाम डेट आ जाता है, बहुत ही नर्वस रहता है, पर जिंग उसको समझाते हैं, बोलता है कि डोंट वरी, तुम बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करोगे। और ऐसे ही कुछ टाइम और निकल जाता है। यहाँ पर रिजल्ट का टाइम आ जाता है, जहाँ पर बैटिंग तो उसकी दिल के धड़कने बहुत ही तेज़ हो जा रही है। ऑलमोस्ट हर किसी के जब रिजल्ट आने वाला रहता है तो सब टेंशन में ही रहता है एग्जैक्टली। तो बैटिंग बहुत नर्वस रहता है, बोलता रहे कि क्या तुम्हें पता चल गया मेरा स्कोर कितना है? डॉक्टर जियांग बताओ ना, मुझे टीज मत करो, बताओ क्या मैं पास हो गया? जिज्ञासु बोलता है कि of course, open your eyes and see yourself, देखो तुमने कितने अच्छे ग्रेड लाए। और यहाँ पर उसका ग्रेड बहुत ही अच्छा रहता है, यानी कि वो कट ऑफ से क्लियर कर दिया रहता है। और बोलता रहता है कि वाह, मुझे कभी इतनी खुशी नहीं हुई थी। और उसे वो हग कर लेता है, बोलता है कि जिंगयांशु, डॉक्टर जिंगयांशु, मैंने एडमिशन कट ऑफ कर लिया है, ओ माय गॉड, मुझे बिलीव ही नहीं होता मैंने कट ऑफ कर लिया। बहुत ही खुश होता है। जिंगयांशु बोलता है कि ऑफकोर्स तुमने इतना अच्छा हार्डवर्क किया था स्टडी में। और उसे देखते हुए मुस्कुराते हुए बैटिंग सोचते रहते हैं कि इम्पीरियल कैपिटल यूनिवर्सिटी फाइनली मैं वो ड्रीम अचीव कर सकता हूँ। और टुडे मेरी लाइफ का नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, वो भी आपके साथ हमारा नया एक चैप्टर। क्या मैं जिज्ञासु के साथ हमेशा रह सकता हूँ? और ये सब चीज़ें उसके दिमाग में चलते रहते हैं।
और वो इतना खुश रहता है, वो उसमें डॉगी से बातें करता रहता है, चिल्लाता रहता है, मैं एक्सेप्ट कर लिया, मैं अपना एडमिशन क्लियर कर लिया। रात के दस बज जाते हैं तभी वो एक्साइटमेंट, उसकी जो खुशी रहती है वो कम नहीं होती। वैसे ही रात के दो बज जाते हैं तब भी उसकी जो खुशी रहती है वो कम नहीं रहती है। यहाँ पर डॉक्टर जियांग सोचता रहता है कि ओ माय गॉड, आज लगता है पूरा रात भर ही जगेगा ही। और वो सोचता रहता है कि इतनी खुशी शायद मुझे अपने आप पे भी नहीं होगी जितना आज बाइटिंग अपने लिए खुश है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। और दूसरे साइड वो रूम में एंटर करता है तो देखता है बैटिंग थोड़ा सा काम डाउन हुआ है और मन में सोचता है कि फाइनली हिज काम डाउन, मुझे बहुत ही अच्छा लग गया। और वो सोने चला जाता है, पर उसका जो एक्साइटमेंट रहता है बैटिंग का उसे सोने नहीं देता रहता है कि वो फाइनली वो ड्रीम अचीव करने वाला है। और फिर वो इसको ब्यूटी को एडमायर करता रहता है डॉक्टर जियांग का और सोचता रहता है कि वाह, ये इनका स्लीपिंग पोजीशन जी भी है वो कितना स्टैंडर्ड है, उसके नोज़ देखो, उसको जॉ लाइन देखो, माय गॉड, लगता है मैं कहीं खो ना जाऊँ, मे बी मैं कैसे किस कर सकता हूँ, मैं भी लेटर नो, मुझे अभी किस करना है। और उसका जो एंजल वर्जन रहता है, जिसके माइंड में दो तरीके से डेविल रहता है, एक एंजल और एक डेविल, वो सोचता रहता है कि हे तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, तुमने अभी कन्फेस नहीं किया और अपने इमोशन को ऐसे कैसे कर सकते हो। तभी उसका डेविल वर्जन आके बोलता है कि डॉक्टर जिंगयांशु का हैंड कितना अच्छा है, कितना प्यारा लग रहा है, क्या तुम सोते वक्त उसे पकड़ नहीं सकते हो, क्या तुम इतना भी नहीं कर सकते हो उसके लिए। हाँ ऑब्वियसली जो हमारा मन चाहता रहता है वही तो हम करते हैं, राइट। और यहाँ पर बाइटिंग भी उसके हाथ को होल्ड करने लग जाता है और फिर वो रुक के बोलता है क्या डॉक्टर जिंगयांशु मुझे दूर कर देंगे, मुझे नहीं पता कि मेरा इम्प्रेशन कैसे रहेगा, क्या वो मुझसे दूरी बना लेंगे ऐसी हरकतों के लिए। पर यहाँ पर जस्ट उल्टा होता है, यहाँ पर डॉक्टर जियांग उसके हाथ को होल्ड करके बोलता है कि be good and good to sleep, वैसे भी तुम इतना एक्साइटेड हो कि सो नहीं पा रहे हो, जाके सो जाओ। यहाँ पर बैटिंग खुश होकर बोलता है कि डॉक्टर जिंगयांशु गुड नाइट। और हमें दिखाया जाता है कि सोते वक्त जियांग को बहुत बुरे बुरे सपने आते रहते हैं, वो उसके मॉम और डैड के रहते हैं, जहाँ पर उसके मॉम के एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई रहते हैं, उससे भी ज़्यादा उसके फादर के बोलते हैं कि तुम एक डॉक्टर बनने के लायक नहीं हो, तुम सो भी कैसे सकते हो चैन से, जबकि तुम्हें पता है कि तुम्हें आगे बढ़ना है, तुम्हें बहुत ही अच्छे इंसान बनना है, बहुत बड़ा डॉक्टर बनना है। फिर वो जग जाता है, बोलता है कि पर ऐसे कैसे हो सकता है, इतने टाइम बाद वो सपने। और वो फिर वो देखता है बाइटिंग बहुत ही अच्छे से होल्ड करके उसके हाथों को सोया रहता है और सोचता रहता है कि मुझे इससे बिल्कुल बॉदर नहीं करना चाहिए। और फिर उसके लिए कुकिंग करना स्टार्ट कर देता है। कुछ टाइम बाद बाइटिंग भी उठ जाता है और वो नीचे आने लगता है। और ऑब्वियसली उसने जो शर्ट पहने रहती है वो जिंगयांशु का रहता है, जिसे देख के जिंगयांशु बहुत ही ब्लश करने लग जाता है, बोलता है कि तुमने वो शर्ट क्यों पहना है, वो मेरा शर्ट है। यहाँ पर बाइटिंग बोलता है कि हाँ वैसे तो मुझे पता ही है आपका ही शर्ट है डॉक्टर जांग, बाय द वे आप क्या बना रहे हैं। अब उसके बहुत ही क्लोज चला जाता है। यहाँ पर उसको इस ड्रेस में देख के जिंगयांशु की हालत बहुत ही ख़राब रहती है कि उसको एक्सपेक्टेशन नहीं था कि वो मेरा शर्ट पहन लेगा करके। और बोलते रहते हैं कि हम्म, डॉक्टर जांग ब्लश कर रहे हैं, क्या मैंने डॉक्टर जांग को ब्लश करने पे मजबूर कर दिया। ये जो ह्यूमन बॉडी रहता है भले वो मसल से बनते हो पर इसके अंदर फीलिंग्स बहुत ज़्यादा रहता है। और सोचता रहता है क्यों ना मैं उन्हें थोड़ा सा और टीस करूं, पर इससे पहले वो टीस करे यहाँ पर जो जिंगयांशु बोलता रहता है by the way cooking is ready, तुम चाहो तो तुम थोड़ी देर बाद आके खा सकते हो। और फिर मन में सोचता रहता है कि मैं इस एज में 29 ईयर्स माई लाइफ मैंने कभी सोचा नहीं था कि इतना स्वीटनेस, इतना प्योर लव मैं कभी पा पाऊँगा। द फर्स्ट टाइम मुझे रियलाइज़ हुआ कि प्यार क्या होता है, ये फीलिंग क्या होता है, ये जो वार्मनेस रहती है उसका टेस्ट क्या रहता है। आई I mean mean, वो नहीं चाहता है कि वो उसको ठंडी में भी वो गर्मी का जो सुकून मिल रहा है वो उसे कहीं छीन जाए। किसी को खोने का दर्द क्या होता है, जब उसे बहुत चोट लगा रहता है बाइटिंग को, तब उसे बहुत ही डर लगता रहता है कि बाइटिंग को हमेशा के लिए खो ना दे। वो नहीं चाहता है कि बाइटिंग किसी के साथ रह के वो एक बंधन में बंधे, वो इंडिपेंडेंट रहे, वो अपनी लाइफ का डिसीजन खुद ले सके। इसलिए वो उसको इस लव के जो बर्डन रहता है उसमें नहीं डालना चाहता और सोचता रहता है कि हाँ मुझे उसको चॉइसेस देने पड़ेंगे ताकि वो राइट चॉइस को चुन सके। मुझे बाइटिंग का वेट करना पड़ेगा, मैं उसे वो हर पावर देना चाहता हूँ जब वो बड़ा हो, जब वो अच्छे से समझदार हो, तब वो रास्ता चुन सके। मैं तब तक, मैं तब तक उसका वेट कर सकता हूँ, पर अभी मैं किसी भी तरीके से उसे बर्डन में नहीं डालूँगा। और ऐसे ही लोग का लाइफ चलता रहता है। तो आज के ये हमारा क्यूट पार्ट यही ख़त्म होता है। I hope you like this video. Thank you for watching.